हाई एवरिवन वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपके साथ कुरकुरे की रेचिपी सेयर करूंगी इसे हम बचे चावलों से बनाएंगे बहुत ही टेस्टी कुरकुरे आप इसको सुबह साम चाय के साथ इंज्जॉय कर सकते हैं या फिर खलकी फुलकी भूप में भी खा सकते अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब अचर प्रते हैं कॉर्कुरे बनाने के लिए मैंने यहां पर एक कटोरी चावल लिये यह में बच्चिय हुए चावल अक्सर घरों में चावल बच जाते है तो इनहीं से घर बनाज़ेंगे और थोड़ा सा इसमें मैं पानी ढाल दूंगी ताकि ये अच्छे से पिस जाए पानी चार से पांच चमच के करीब डाला है और ये देखे मैंने इसे ग्राइंड कर लिया और एक बावल में निकाल लिया है अब आप इसको देख सकते हैं कितना गाडा है और किस तरह की कंसिस्टेंसी का है और इसे मैंने बिल्कुल बारीक नहीं पीसा है हलका सा इसमें चावल का दाना दिखाई दे रहा है अब इसमें एड करेंगे बेशन तो तीन चमच के करीब इसमें बेशन डाल देंगे आदा चमच नमक डाल देंगे और इसी के साथ हम मिलाएंगे इसमें दो चमच कॉर्ण फिलार अगर आपके पास कॉर्ण फिलार नहीं है आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं या फिर अरा रोट भी यूज़ कर सकते हैं अब मिलाएंगे इसमें color and taste के लिए कस्मीरी लाल मिर्च, 1 tablespoon कस्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है, इससे कुरकुरे वाला color आएगा, अब इसमें हम एक और चीज मिलाएंगे, जो इसके taste को कुरकुरे में बिल्कुल convert कर देगा और बहुत ही अच्छा taste देता है, जो बच्चों क बड़ो को सभी को पसंद आता है मैगी मसाला सिर्फ 5 रुपे का आता है इसको डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे इसी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे ये दे के एक गाड़ा सा पेश्ट बन के तयार है और थोड़ा सा कलर देने के लिए इसमें थोड़ी सी हल्दी एड़ कर देंगे हल्दी को भी अच्छे से मिला देंगे ये पूरी तरह ओपिसनल है आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास मैगी मसाला नहीं है तो इसकी जगया पाव भाजी मसाला हो तो वो यूज कर सकते हैं कोई भी पैकिट आते हैं आपके पास कोई भी नमक या फिर दाल वगेरा के पैकिट कोई भी हो आप किसी का भी यूज कर सकते हैं तो जो यह हमने मिक्चर बना के तैयार किया है इसके अंदर हम डाल लेंगे और यह देखी मैंने मिक्चर को डाल लिया है ऊपर की तरफ बाहर नहीं निकलेगा, तो इस पोलिथीन में रबड लगाने के बाद इसमे एक हौल कर लेंगे, तो कैंची की सायता से थोड़ा सा बढ़ा ही कातेंगे, ज्यादा छोटा नहीं करेंगे, आप देख सकते हैं, हमने थोड़ा बढ़ा ही किया है, तो polythene के एक on में मैंने haul कर लिया है तो चलिए अब next process पे चलते हैं तो देखिए ये कुरकुरे बनाने के लिए ready है अब मैंने एक कड़ाई में तेल ले लिया है मैंने सरसो का तेल यूज किया है आपको भी cooking oil यूज कर सकते हैं तो gas को on कर दिया हर तेल को अच्छे से गरम होने देंगे और ये देखिए तेल अच्छे से गरम हो गया है तो तेल को मैं थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ तो थोड़ा सा मैंने जो मिक्चर है कड़ाई के अंदर डाल दिया है और ये देखे, ये कुरकुरा है जो उपर तैर के आगया फट से, तो तेल हमारा मीडियम गरम है, तो तेल गरम है, अब हम इसको निकाल लेते हैं, और इसमें हम डालेंगे अपने कुरकुरे बनाने के लिए, ये देखे, इस तरीके से मैं इसको डालती जाओंगी, तो मिक्चर अपने आप बहार आजाएगा और आप चाहे तो इस तरह कैंची के हेल्प से ये कुरगुरे बना सकते हैं ये एक ही साइज के बनेंगे ये देखे आप वीडियो में देख पा रहे हैं बस इसी तरह से आपको बनाने हैं और इस तरीके से भी बहुत ही आसानी से बन ज इस तरीके से भी बना सकते हो तो दोनर तरीके मैं आपके सास्थ शेयर किये हैं और इन्हें डालने के बाद तुरहंत ना चला एथ नहीं शिकने तब इन्हें गुमाते हुए चलाइए और देखिए बहुत ही प्यारा कर्लर आ गया है ये अच्छे से फिराई हो गए है इन् तरीका है और इस तरह से एक साइज के बनते हैं और इने फिराई करते टाइम गैस की फिलेम को मीडियम टूलो पर रखेंगे और ये देखिए दूसरा बैच भी मैंने फिराई कर लिया है तो सभी कुरकुरे मेरे बनकर तैयार हो गए है तो अब हम बना लेते हैं एक मसाला जि और इस मसाले को गरम-गरम कुरकुरों के उपर डालेंगे ताकि जो ये मसाला है कुरकुरों के उपर अच्छे से चिपक जाए इससे इन कुरकुरों का स्वाथ दूगना हो जाएगा और मार्किट जैसे कुरकुरे लगेंगे खाने में आप एक बार जरू ट्राई कीजिए और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं, बहुत जादा यम्मी बने हैं, एक बार आप जरूर ट्राइ कीजिएगा, बस कुछ चीजों को ध्यान में रखना है, एक दम क्रिस्पी कुरकुरे बन कर तयार होंगे, आप इसे चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं, और छोटी मोटी भूप मे भी आप इसे बना सकते हैं, तो लीजिए, इंजॉय कीजिए, अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, तो लाइक, सेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाए बाए